नमस्कार, मैं आपका डॉक्टर कृष्ण चंद्रा। आज फिर तरल वेस्ट डीकम्पोजर और साथ ही साथ जो गाढ़े गौमूत्र का मैंने बहुत सारे आपको एग्जाम्पल दिए, कई वीडियो भी डाले जो कि मुझे प्राप्त हुए, उसका परिणाम बहुत ही अच्छा और बिल्कुल अलग आ रहा है। आपका जो तरल वेस्ट डीकम्पोजर जो छोटी बॉटल है, आप सभी लोग उसको यूज़ करते रहे हैं। इस ये है आपका तरल वेस्ट डीकम्पोजर और इसके साथ में जो हम लोग गौमूत्र का गाढ़ा गौमूत्र जो यूज़ कर रहे हैं, इन दोनों का परिणाम अद्भुत है। हम सब जानते हैं कि ये आपका तरल वेस्ट डिकम्पोज या लिक्विड या लिक्विड वेस्ट डिकम्पोज़र, इसको बार बार मल्टीप्लाई करके हम लोग यूज़ कर रहे हैं पानी के साथ, और छिड़काव भी करते हैं कभी-कभी। लेकिन जब हम गाढ़े गौमूत्र का छिड़काव करते हैं, इससे परिणाम जो आते हैं बिल्कुल अलग आते हैं और फसलों के लिए बहुत ही वरदान है। मैंने बताया मात्र तीन स्प्रे करने से पूरी कायाकल्प हो जाती है, यील्ड बहुत बढ़ जाता है। अगर तीन ना कर सके तो दो कर लें, एक तो फ्लावरिंग के टाइम पर, एक दूसरा फ्रूटिंग सेटिंग पे, दो ज़रूरी है। और आप सब जानते हैं कि जब इसमें हम यूज़ करते हैं इसको तरल वेस्ट डीकम्पोज़र को मल्टीप्लाई करके आप इसको प्रयोग कर रहे हैं और इसका परिणाम आपने देखा है। लेकिन ये हमारा कुछ किसान भाइयों ने इसको प्रयोग किया है, अब हज़ारों में लोगों ने यूज़ करना शुरू किया है। और जैसा कि मेरे मेरे पास कुछ इंक्वायरी भी आई, कुछ लोगों ने पूछा कि इसको दूसरे गौमूत्र के साथ, तो वो भी मैंने भी वो बताया कि दूसरे गौमूत्र के साथ जब इसको मिलाते हैं पानी की जगह पे, जो पानी हम लेते हैं, जब इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको मालूम है कि एक बॉटल एक एकड़ के लिए काफ़ी है। आधा लीटर की बॉटल अगर आप उसमें आप अगर पानी आपका 200 लीटर लगता है बड़ी क्रॉप के लिए तो 200 लें, अगर 100 लगता है तो 100 लें। तो 100 लीटर लें चाहे 200 लीटर पानी लें, बॉटल एक ही लगेगी। इसमें कोई भी बाकी चीज़ नहीं डालनी है, गुड़ उड़ अलावा नहीं डालना, ये अपने आप मल्टीप्लाई होता है। दूसरे दिन जब आप इसको इसके अंदर कोई भी चीज़ 25 परसेंट, चाहे माइक्रोन्यूट्रेंट हो, चाहे आपका पेस्टिसाइड, फंगिसाइड, इंसेक्टिसाइड या कोई भी ग्रोथ प्रमोटर, किसी को भी जो आप नाम लेते हैं, उसका 25 परसेंट मात्र डालने से आप जब स्प्रे करते हैं तो उसका रिजल्ट बिल्कुल अलग आता है। देखिए, मेरे पीछे आपको ये फसल दिखाई देगी जो कि गेहूं की फसल है। उसमें तरल वेस्ट डीकम्पोजर ये आपका एक हज़ार लीटर पर एकड़ के हिसाब से डाला गया। इसके साथ में ही जब आप सिंचाई करते हैं तो उसमें माइक्रोन्यूट्रिएंट दस परसेंट, यानी हज़ार अगर डाल लें तो दस परसेंट मतलब सौ लीटर माइक्रोन्यूट्रिएंट जो कि आपका बनाया गया है दालों से, और दस परसेंट पत्थरों का अर्क जो कि तरह के पत्थर से निकाला गया है, दस परसेंट आपका जो पत्तियों का अर्क है, उन सबको मिला के आप डालते हैं, हर सिंचाई में डालते हैं। तो उसके जो परिणाम आ रहे हैं, ज़मीन को अच्छा होना, अपटेक बढ़ाना, ये सब साथ में आपने दिखाई दिया। अब इसको जब आप प्रयोग कर रहे हैं, आप इस फसल में जब स्प्रे करेंगे, ख़ास तौर से बाली जब आपकी सेटिंग होने वाली है, उस समय एक माइक्रोन्यूट्रिएंट का स्प्रे इसमें करें। अब माइक्रोन्यूट्रिएंट अगर आप केमिकल्स भी लेते हैं तो भी उसमें कोई इतना साइड इफेक्ट नहीं आता, क्योंकि कम, उसमें बहुत कम की मात्रा में होती है। तो केमिकल वाले भी माइक्रोन्यूट्रिएंट आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आप एक लीटर रिकमेंडेड है तो 25 परसेंट मतलब 250 एम एल लीजिए। एक बॉटल लिया, उसमें पानी डाला, पानी डाला आपने 100 लीटर पानी लिया। अगर आपका गौमूत्र है आपके पास, कोई भी है, गौमूत्र के अलावा मूत्र, गौमूत्र तो इसमें है ही है, बाकी कोई मूत्र अगर आपके पास है उसमें मिला सकते हैं, नहीं है तो खाली पानी लीजिए। उसके अंदर एक बॉटल डाला, साथ में आपने माइक्रोन्यूट्रिएंट 25 परसेंट ही डाला, जितना रिकमेंड है उसका 25 परसेंट। और अगर पत्थरों का अर्क आपके पास बना हुआ है तो पत्थरों का अर्क डाल दीजिए, 10 लीटर एक एकड़ में बहुत काफ़ी। पत्तियों का अर्क बना है तो दस, दस परसेंट पत्तियों का डाल दीजिए। इन सबको मिला के एक स्प्रे ज़रूरी है। जैसे ही आप इसका एक स्प्रे करेंगे, आप देखेंगे कि जो बाली है, जो आपके जो गेहूं है, उसकी जो बालियां हैं उसकी लंबाई बढ़ेगी, बाली की लंबाई बढ़ेगी। तो बाली की लंबाई जहां आपको छः इंच मिलती थी वहां आठ इंच, दस इंच, बारह इंच तक मिल सकती है, एक एक फुट तक आपकी बाली मिलेगी। ये आप करके देखें और ग्रीन नहीं, बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा। जो आपका उसके अंदर बीमारियां हैं, बीमारियों से भी निजात मिलेगी, क्योंकि इसके अंदर आपने आ, बाकी ये जो है पत्तियों का अर्क डाल रखा है। अगर आप केमिकल फार्मिंग करते हैं तो फिर केमिकल से मिला दीजिए, जो भी केमिकल आप डालते हैं उसका पच्चीस परसेंट लीजिए।
सब कुछ एक ही मिलाना है। जो आपका ये गौमूत्र है इसी में बनाया, बनाने में सब कुछ जो कुछ डालना डाल दीजिए और मात्र एक स्प्रे करनी है। उसके बाद बालियों का साइज़, उसके बाद फ्रूट, उसके अंदर दानों की सेटिंग सब बदलनी शुरू हो जाती है और बड़ी मात्रा में आएगी। जब साइज़ बढ़ेगा, फ्रूट सेटिंग अच्छी होगी तो आपका यील्ड अपने आप बढ़ेगा। फिर दूस-, दूसरा स्प्रे आप जैसे ही आपके अंदर फ्रूट सेटिंग होना शुरू होगा उसमें दू-, दूसरा स्प्रे कर दें। तो अगर बहुत अच्छा होता है कि आप जब दूसरा स्प्रे करते हैं तो उसमें कोई भी पोटास और ख़ास तौर से फास्फोरस या बोरान, इनका भी मात्रा इसमें डाल सकते हैं। अगर आप दूसरा स्प्रे करते हैं तो आपने जैसे ले रखा है आपने फास्फोरस का जो भी आपके पास सोर्स है उसको आप पहले वेस्ट डीकम्पोजर बना हुआ पुराना उसमें से निकाल लीजिए, उसका जो है 20% इसमें मिला दीजिए। 20% सोल्यूशन जो पहले बना हुआ रखा है उसके अंदर पोटास ऑलरेडी पड़ा होगा वो इसमें मिला दीजिए, मिला के आप इसको स्प्रे कर दीजिए तो उसके बाद रिजल्ट बहुत ही अच्छा आता है। और अगर फास्फोरस नहीं है तो ऐसे भी आप एक माइक्रोन्यूट्रिएंट डाल के और पत्थरों का डाल के स्प्रे कर दीजिए। तो ये तो हो गया ऑर्गेनिक की बात। लेकिन केमिकल्स वालों के लिए इसमें आप मात्र 2 किलो डीएपी डाल दीजिए। आपने लिया ये आपका गौमूत्र का बनाया 100 लीटर या 200 लीटर जितना एक एकड़ में लगता है, उसके अंदर आपने 2 किलो डाल दिया। तो 2 किलो आप जैसे ही डालेंगे, उसको आप डालने के बाद जब वो घुल जाएगा, थोड़ी देर 2-3 घंटे छोड़ दें, और छोड़ने के बाद या आप एक काम कर सकते हैं कि जब ये आप इसको बना रहे हैं, ये दूसरे दिन रेडी होगा, तो उसको प्रयोग करने के 5-6 घंटे पहले उसमें आप ये डीएपी डाल दें और फिर स्प्रे कर दें। अगर एसएसपी है तो ज़्यादा अच्छा है, वो एसएसपी मिला के आप डालेंगे, सिंगल सुपर फॉस्फेट जो आपका होता है उसका 2 किलो मिला के डाल दें। नहीं है तो आपका दूसरा जो भी सोर्स आपके पास है वो उसमें मिला के डाल दें, तो उससे आपकी फ्रूट सेटिंग और उसकी जो है ग्लेस बिल्कुल अलग हो जाएगा और यील्ड बहुत बढ़ेगी। तो ये ये प्रयोग है, इससे डालने से जो आपका वेस्ट डिकम्पोजर जो एक काम करता था, उसके बाद जब इसको डालते हैं तो इससे बीमारियां भी दूर होती हैं, ग्रीनरी भी आती है, आपका जो है जो यील्ड बहुत जल्दी आपका बढ़ेगा, और उसके अलावा जो है आपके जो प्लांट है उसकी हेल्थ बिल्कुल अलग हो जाती है। तो ये पूरा चेंजेस इससे कर देता है, ख़ास तौर से फ्रूट सेटिंग, आपके फ्लावरिंग, ये सब आप में बहुत मदद करता है। और आप देखेंगे कि इसके जो परिणाम आएंगे वो एक ही स्प्रे में बहुत अच्छा कुछ आता है, अगर दो करें तो बहुत ही है। और तो ये आपका गेहूं की फसल में आप अगर इसको करके देखें किसी भी स्टेज में, आप देखेंगे कि परिणाम बहुत अच्छा आएगा। और इसी तरह से कोई भी फसल हो, सब में इसको स्प्रे करिए, आप देखें क्या-क्या चेंजेस आते हैं। धन्यवाद।